हेलो एवरीवन, इस वीडियो के अंदर मैं एक्सप्लेन करने जा रही हूँ chapter 12 of NCERT book class 10th that is electricity. और इस टॉप इस चैप्टर का जो मैंने टॉपिक इसके अंदर इस वीडियो के अंदर कवर किया है वो है Ohm's law and its verification, जो कि एनसीईआरटी बुक का टॉपिक नंबर है 12 पॉइंट और इसके साथ साथ मैंने एक्सप्लेन किया है resistance. Hello everyone, my name is Sarabjit Kaur, welcome to my channel S K studies. और चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Ohm's law and its verification. तो इससे सबसे पहले हम बात करते हैं ohm's law. ये ohm's law होता क्या है? It states that physical condition the same, the current flowing through a conductor is directly proportional to the potential difference across its two ends. तो ohm's law होता क्या है? ohm's law क्या कहता है कि किसी भी कंडक्टर के अंदर जो करंट होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है पोटेंशियल डिफरेंस के, ठीक है। तो पोटेंशियल डिफरेंस को हम डिनोट करते हैं से और करंट को आई से। तो according to Ohm's law V is directly proportional to I, right. तो अब इस प्रोपोर्शनल को हटा के हम लगा देते हैं here R is the constant of proportionality and is called the electrical resistance of the conductor, right. अब हमने करनी है इसकी वेरिफिकेशन। तो इसकी वेरिफिकेशन करने के लिए सबसे पहले मैं आपको सर्किट डायग्राम इसका दिखाती हूँ। तो देखिए ये है इसका सर्किट डायग्राम। तो इस सर्किट डायग्राम के अंदर हमने क्या क्या यूज किया है? इस सर्किट डायग्राम के अंदर सबसे पहले हमने ये ली है एक नाइक्रोम की वायर, राइट, और इसके अक्रॉस हमने लगा दिया है एक वोल्ट मीटर। उसके बाद हमने यहाँ पे एमीटर लगाया ताकि हम वैल्यू को मेजर कर सके। ये एक स्विच है और इसके अंदर हम लगा रहे हैं दो या दो से ज़्यादा सेल्स, राइट। तो अब हमने इसके अंदर, अब इसकी हम थोड़ी सी जो है थ्योरी वो देखते हैं। तो क्या है, take few cells, connect one cell across a nichrome wire A B along with an ammeter and a voltmeter. Note the voltage and the current from the voltmeter and the ammeter. Now connect two cells and again note the voltage and the current. Repeat the procedure. तो इसको हम करेंगे सर्किट डायग्राम से अंदर, आपको बहुत अच्छी क्लैरिटी होगी। तो इस सर्किट, सबसे पहले हमने ये सर्किट डायग्राम देख लिया था। तो इसके अंदर हमने क्या करना है, सबसे पहले ना एक सेल को इसके अंदर अटैच कर देना है इस तरह से, ठीक है। तो अब हमारे इस इलेक्ट्रिकल सर्किट के अंदर सिर्फ एक सेल इंक्लूड है और ये इंक्लूडेड नहीं है। तो जब हमने इस स्विच को ऑन किया तो हमने क्या करना है, वोल्ट मीटर से वोल्टेज की वैल्यू को मेजर कर लेना है और करंट से एमीटर से करंट की वैल्यू को मेजर कर लेना है। सपोज कर लो जो हमारी वोल्टेज है वो 2.5 वोल्ट आ रही है और जो करंट है 0.1 वोल्ट आ रहा है, ठीक है। अब हम दूसरी बारी में नंबर दूसरी बारी में हम क्या करेंगे, यहाँ से दो सेल्स को इस सर्किट के अंदर इंक्लूड कर लेंगे, ठीक है। तो अब हमारी ये दो सेल हैं वो इस सर्किट के अंदर आ गई और ये दो सेल सर्किट के अंदर नहीं है। तो सिमिलरली वही हम क्या करेंगे, वोल्ट मीटर से यहाँ से वोल्टेज की वैल्यू को मेजर कर लेंगे और यहाँ से करंट की वैल्यू को मेजर करेंगे। इसी तरह इसी प्रोसीजर को रिपीट करते हुए हम तीन सेल को इंक्लूड करेंगे, फिर वोल्टेज की वैल्यू को मेजर करेंगे, करंट की वैल्यू को मेजर करेंगे और लास्ट में हम चारों सेल्स को इंक्लूड करके यहाँ पर वोल्टेज और करंट की वैल्यू को आ, कर लेंगे। तो हमने क्या करना है, हमने इसी प्रोसीजर को रिपीट करते हुए हमने ये पांच वैल्यूज यहाँ पे ले ली, ठीक है। और लास्ट में हमने क्या करना है, इन दोनों का रेशियो लेना है और रेशियो क्या होगा, V upon I, ठीक है। तो हमने 2.5 को जैसे 0.1 से डिवाइड किया तो क्या आ गया 25, फिर हमने 5 को 0.2 से डिवाइड किया तो हमने फिर देखा 25। तो इसी तरह हम देखेंगे कि हर एक वैल्यू के अंदर जो हमारा रेशियो है V by I वो हमारा कितना आ रहा है 25, that is मतलब कि वो कांस्टेंट वैल्यू आ रही है, ठीक है। और वो जो कांस्टेंट वैल्यू है वो क्या हो गई हमारी रेजिस्टेंस, ठीक है। तो इस तरह से हमने क्या देखा कि जो हमारी जो वैल्यू है V by I mean to say R की वैल्यू वो हर एक वैल्यू के लिए सेम आ रही है, ठीक है। तो इससे क्या पता चलता है, तो इससे ये पता चलता है कि जो current is directly proportional to the potential difference. तो अगर हम इन वैल्यू को लेकर एक ग्राफ प्लॉट करते हैं तो जो हमारा ग्राफ हो जाएगा ना वो इस तरह से एक स्ट्रेट लाइन आएगी, ठीक है। तो इधर हमने वोल्टेज ले लेनी है, इस डायरेक्शन में हमने करंट की वैल्यू को ले लेना है, तो हमारी जो ये एक स्ट्रेट लाइन आ रही है और जो पास कर रही है हमारा ओरिजिन के अंदर से, ठीक है। तो इससे हमें, इस ग्राफ से हमें क्या पता चलता है कि जो करंट है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा पोटेंशियल डिफरेंस से, ठीक है। तो ये यही हमारा ohm's law होता है, ठीक है। तो इससे हमारा ohm's law वेरीफाई हो गया कि जो किसी कंडक्टर के अंदर जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है वो करंट की वैल्यू के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो this is the verification of the Ohm's law. अब इन 1827 a German physics Georg Simon Ohm, तो अब इसका नाम ohm's law क्यों पड़ा, क्योंकि 1827 में एक जर्मन का फिजिक्स होता था साइंटिस्ट जॉर्ज साइमन ओम, उसने इस रिलेशन को सबसे पहले उसी ने फाउंड किया था, ठीक है। तो उसी के नाम से इस लॉ का नाम क्या पड़ गया, ohm's law. अब हमने नेक्स्ट टर्म है हमारी रेजिस्टेंस। अब हमने अभी देखा कि ohm's law के अंदर हमारा क्या आया था, V is equal to I R, और जो यहाँ से जो R की वैल्यू थी that is constant, वो आ गया था हमारा V। अब ये जो R होता है वो क्या होता है, रेजिस्टेंस, ठीक है। अब ये रेजिस्टेंस क्या है, it is a property of a conductor to resist the flow of charge through. कहते हैं ये किसी कंडक्टर की प्रॉपर्टी होती है जो क्या करती है, किसी भी कंडक्टर के अंदर चार्ज के फ्लो को रेजिस्ट करती है, मतलब कि रोकती है, ठीक है। क्योंकि अगर किसी कंडक्टर के अंदर चार्ज फ्लो नहीं करेगा तो इसके अंदर करंट भी फ्लो नहीं करेगा। इन इन अदर वर्ड्स हम कह सकते हैं कि जो रेजिस्टेंस होती है वो किसी कंडक्टर की प्रॉपर्टी है जो करंट के फ्लो को रेजिस्ट करती है, ठीक है, कम या ज़्यादा करती है। तो ये जो रेजिस्टेंस होता है इसका सिंबल क्या होता है, आर, ठीक है। और इसके अब हमने नेक्स्ट थिंग, जब भी हम किसी चीज़ की डेफिनेशन करते हैं सबसे पहले हमें उसके सिंबल के बारे में बताना होता है, फिर उसके यूनिट के बारे में बताना होता है, ऐसा यूनिट के बारे में। तो रेजिस्टेंस का जो ऐसा यूनिट होता है वो होता है ओम, और इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं Greek symbol this type, right. तो ये इसकी हमारी होगी ओम की रिप्रेजेंटेशन, ठीक है। अब हमने इस ओम को डिफाइन करना है, तो अब हमें पता है कि ohm's law क्या होता है, R V is equal to I R. यहाँ से हमने आर की वैल्यू निकाली वी बाय आर आई, तो यहाँ से आर आ गया वी बाय आई। ये हमारी इक्वेशन है 12.6, uh, in the NCERTbook. Now if the potential difference across the two ends of a conductor is 1 volt, कहते हैं कि अगर हम जो कंडक्टर का यूज कर रहे हैं उसके अंदर पोटेंशियल का जो डिफरेंस है अगर हम उसको 1 वोल्ट ले लें और जो कंडक्टर के अंदर जो करंट फ्लो कर रहा है वो 1 एम्पियर ले लें, तो जो रेजिस्टेंस होगी उस कंडक्टर की सर्किट की वो क्या हो जाएगी, 1 ओम। मीन टू से 1 ohm is equal to 1 volt per ampere, 1 volt divided by 1 ampere. So this is the definition of 1 ohm. और ये जो डेफिनेशन है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब हम रिलेशन करते हैं आई एंड आर का। नाउ उसी रिलेशन से V is equal to I R से हमने क्या किया, आई की वैल्यू को निकाल लिया। तो आई की वैल्यू क्या आ गई, V upon R. It is obvious from this equation that the current through a resistor is inversely proportional to its resistance. इस इक्वेशन से क्या हुआ कि जो करंट की वैल्यू है, ये हमें क्या पता चलता है, जो करंट है वो रेजिस्टेंस के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, ठीक है। If the resistance is doubled the current get half. अब क्योंकि आई है वो रेजिस्टेंस के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, इसलिए अगर हम करंट की वैल्यू को अगर हम बढ़ा देते हैं तो उसकी रेजिस्टेंस क्या हो जाएगी, हाफ, या फिर अगर हम रेजिस्टेंस को डबल कर देते हैं तो करंट की वैल्यू क्या हो जाएगी, half. In many practical cases it is necessary to increase और डिक्रीज। अब क्या कहते हैं, कहते हैं कई जैसे प्रैक्टिकल केसेस होते हैं उसके अंदर हम क्या करते हैं, करंट की वैल्यू को इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हैं with the help of resistance, ठीक है। तो ये तो था रेजिस्टेंस जिसके अंदर हम फिक्स वैल्यू लेते हैं। अब हम बात करते हैं वेरिएबल रेजिस्टेंस। तो वेरिएबल रेजिस्टेंस क्या होता है, ये एक कंपोनेंट होता है use to regulate current without changing the voltage source. कहता है कि ये जो वेरिएबल रेजिस्टेंस एक कंपोनेंट है, ठीक है। अब ये मैंने सिंबल्स में भी पिछली वीडियो में सिंबल्स में भी बताया था कि वेरिएबल रेजिस्टेंस वो होता है जिसके अंदर रेजिस्टेंस वैल्यू को हम चेंज कर सकते हैं। तो अगर रेजिस्टेंस की वैल्यू चेंज हो रही है तो दैट मीन्स उसके अंदर जो करंट है उसको रेगुलेट कर सकते हैं, राइट। अगर हमें करंट कम चाहिए तो हम रेजिस्टेंस वैल्यू को इंक्रीज करेंगे और अगर हम करंट ज़्यादा चाहिए तो हम रेजिस्टेंस वैल्यू को डिक्रीज कर देंगे, ठीक है। तो वेरिएबल रेजिस्टेंस क्या है, this is the component used to regulate current without changing the voltage source, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा वेरिएबल रेजिस्टेंस।
In an electric circuit, a device called rheostat is often used to check the resistance in the circuit. कहते हैं कि जो हम इलेक्ट्रिक सर्किट्स के अंदर वेरिएबल रेजिस्टेंस का यूज करते हैं, वो जो कंपोनेंट वो डिवाइस होता है उसका नाम क्या होता है, रियोस्टैट, ठीक है। और ये हम, ज़्यादातर हम अपने सर्किट्स में इसी का यूज करते हैं रेजिस्टेंस वैल्यू को कम या ज़्यादा करने के, right. Now why do current is differ for differ component. अब हम, जो हम लेते हैं डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट, उन सारे कंपोनेंट के अंदर किसी में करंट की वैल्यू डिफरेंट होती है और किसी में कुछ और होती है। तो certain components offer an easy path for the flow of electric current while the other resist the flow. कहते हैं कुछ ऐसे कंपोनेंट्स होते हैं जो करंट को अपने अंदर से बड़े इजीली फ्लो करने देते हैं, बट कुछ ऐसे भी कंपोनेंट होते हैं जो करंट के फ्लो को रेजिस्ट करते हैं, रोकते हैं। We know that motion of electron in an electric circuit constitute an electric current. अब हम पहले पढ़ चुके हैं कि सर्किट के अंदर जो Electric Current फ्लो करता है वो किसके कारण करता है, मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉन्स के मूव करने के कारण। The electrons however are not completely free to move within a conductor. कहते हैं कि ये जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो हर एक कंडक्टर के अंदर फ्रीली मूव नहीं करते, right. They are retrained by the attraction of the atoms among which they move. अब देखो जैसे हम कोई एक कंडक्टर ले रहे हैं, सपोज करो, अब ये जो करंट का फ्लो करना है ना वो डिपेंड करता है कि वो जो कंडक्टर है वो, वो, वो किस तरह के एटम से बना हुआ है। अगर जो एटम्स के अंदर जो फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन है वो काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है, तो वो क्या करेंगे, करंट के को रोकेंगी, उस बात को रिस्ट्रेन करेंगी, राइट। इसी तरह से अगर जो forces of attraction between the atom कम है, बहुत लो है, तो उस केस में क्या होगा, जो एटम्स के स्पेसिंग होगी उसके अंदर से इलेक्ट्रॉन इजी मूव कर जाएँगे और जो हमारा करंट है वो इजीली पास करेगा। Thus motion of electrons a conductor is retarded by its resistance. तो इस तरह से जो अट्रैक्शन ऑफ एटम्स है वो किस किसका काम करेंगी, वो रेजिस्टेंस का काम करेगी मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के लिए, राइट। अब इस जो हमने टॉपिक्स Ohm's Law और जो रेजिस्टेंस के अंदर कुछ पॉइंट्स है, पॉइंट्स टू रिमेंबर जो हमें याद रखने हैं। A component of a given size that offer low resistance, कहता है ऐसा कंपोनेंट ठीक है जो करंट के फ्लो को लो रेजिस्टेंस दे रहा है। लो रेजिस्टेंस का क्या मतलब है कि उस सर्किट के अंदर से ज्यादा करंट फ्लो करेगा तो वो जो कंडक्टर क्या हो जाएगा, good conductor, right. Number two, a conductor having some appreciable resistance is called a resistor. कहते हैं कि ऐसा कंडक्टर जिसकी अपनी पर्टिकुलर वैल्यू ऑफ रेजिस्टेंस होती है वो क्या होता है, resistor. A component of identical size that offer a higher resistance is a poor conductor. कहते हैं कि ऐसा कंपोनेंट, ठीक है, जिसका साइज तो सेम है बट वो रेजिस्टेंस बहुत ज्यादा दे रहा है। और रेजिस्टेंस ज्यादा से क्या मतलब है कि उसके अंदर जो करंट की वैल्यू है बहुत कम फ्लो कर रही है, तो वो क्या हो जाएगा, पुअर कंडक्टर ऑफ electricity या पुअर कंडक्टर, राइट।
इसी तरह से an insulator of the same size offer even higher resistance. Insulator कौन होते हैं? जो करंट के फ्लो, जिसके अंदर से करंट बिल्कुल भी फ्लो नहीं करता। क्यों नहीं करता? कि उनकी जो रेजिस्टेंस होती है वो काफ़ी ज़्यादा हाई होती है, राइट। तो होप आपने ये जो मैंने आपको समझाया ohm's law के बारे में और जो रेजिस्टेंस के बारे में, ठीक है, और कंडक्टर की गुड बैड इंसुलेटर, मतलब किस तरह से वो बिहेव करते हैं, आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। और अगर फिर भी आपको कुछ प्रॉब्लम है तो आप मुझे कमेंट बता सकते हैं। Thank you so much.